हाई गर्स दिस इस साक्षी एंड वेलकम बैक तो माई चैनल और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप स्टोल या स्कार ये वाला स्टोल किस तरह से कैरी कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट वेज में गर्स को इसकी जरूरत पड़ती ही है वो आल सीजन अपने साथ इस साथ से कैरी करके रखती हैं इस स्टोल को इससे उनके स्किन डैमेज होने से बचती है क्योंकि वो कभी-कभी इस तरह से कवर कर लेती हैं बाल डैमेज होने से बचते हैं और आज मैं इसी के तरीके बताने व तो हमारा first style है, wrap करेंगे, neck के around और यहाँ पर knot लगा लेंगे, दोनों साइड, इस तरह से, इस तरह से आप इसको carry कर सकती हैं, आप इसको एक साइड से small और एक साइड से बड़ा भी रख सकती है, नमबर two है, again आपको one side knot लगा लिए, थोड़ा से इस बड़े position को open रखना है, और नमबर three है, आपको just knot लगानी है, double number four है, इसको double करना है, neck around wrap करना है, इसी में number five है, थोड़ी variation करेंगे, one side लहनी है, इस तरह से और इसको twist करना है, इस तरह से, and इसको उपर से डलना है, इसको उपर से डलना है, तरह से, next chair number six, मेर्ट प्राप एक्रवोर। नएदस मेर्ट एक्राप नयोम्हार्ड थायओ मर्म Sayaekeeping मेर्ट इस हम Wijnंहार झाल झाल आप अपनी चॉइस का कोई भी ब्रोच यहाँ पर लगा सकते हैं नाउ दे लास्ट और फाइनल वन इस डबल करनी है आपको स्टोल अपनी एक और टाइम डबल करनी है और जो आपका ये वना पोशन है एंड दोनों साइड के एंड यहाँ पर नॉट लगानी है डबल नॉट ताकि ओपन ना हो और ये हमारा श्रक पैटन रेडी है आई लाइक दिस वन ये मुझे बहुत पसंद है ये आपकी टॉप को डिफरेंट लुप देने में आपकी हैट करता है मैं आपको बैक से भी लिखाती हूँ बैक से भी बहुत सुंदर लगता है ये पसंद आए हो तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें और जाने से पहले मैं आप जिस सब्स्राइबर का नाम लेना चाहती हूँ वो है खुशी कुरेशी इनकी अभी अभी इंगेजमेंट हुई है शादी होने वाली है तो डबल कॉंग्राइचुलेशन तु यू खुशी और आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो जाने से पहले मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना मूलें और बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें जिससे आपको मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी और अल्वेस टेक केर अफ यॉरसल्फ बाई झाले हैं